हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mithun study centre में और मैं हूं मिथुन रॉय। तो साथियों, यदि आप लोग एनुअल एग्जामिनेशन 2023 यानी 2023 में आप लोग मैट्रिक बोर्ड एग्जाम का एग्जाम देने वाले हो तो आप लोगों को यह वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आज हम लोग विषय संस्कृत, ठीक है, विषय संस्कृत या कक्षा दस के लिए है और हम लोग मंगलम पाठ का जितना भी V V I subjective question होगा उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। और आपको मैं बता दूँ, जो भी मैं अभी क्वेश्चन करवाऊँगा वो क्वेश्चन डेफिनेटली बोर्ड में बार बार पूछा जा चुका है और आपको पता ही होगा जो बार बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन क्वेश्चन वो फिर दोबारा पूछता है। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो आप लोग कंटिन्यू देखते रहना और हमारे चैनल पे नए हो तो आप लोग चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को एक शेयर कर दो और चैनल पे वीडियो को एक जल्दी से लाइक कर दो। तो चलिए पहले क्वेश्चन को आप लोग देखना समझने का कोशिश करना। पूछा जाता है सवाल, उपनिषद का क्या स्वरूप है, क्वेश्चन मार्क, पठित पाठ के आधार पर बताएं। सिंपल सी बात है, उपनिषद का क्या स्वरूप है वो हमको यह पाठ के अनुसार ही बताना है, मंगलम पाठ के अनुसार। तो चलिए हम लोग आंसर को देखते हैं। आंसर को आप लोग समझने का कोशिश करना, तभी आपके बोर्ड एग्जाम, आप बोर्ड एग्जाम में जाओगे तो लिख पाओगे, ठीक है। देखना आंसर क्या होगा, उपनिषद वैदिक वाङ्मय का अभिनन, अभिन्न क्या है, अभिन्न अंग है, ठीक है। उपनिषद जो है ना वह वैदिक वाङ्मय, वैदिक शास्त्र, वाङ्मय का अर्थ होता है वैदिक शास्त्र, ठीक है। तो वैदिक वाङ्मय का अभिन्न, अभिन्न, अभि, अभिन्न, अभिन्न अंग है, ठीक है। इसमें दर्शन शास्त्र सिद्धांतों का प्र, प्रतिपादन किया गया है। दर्शन शास्त्र जो एक सिद्धांत है उसका भी प्रतिपादन किया गया है उपनिषद में, याद रखिएगा। उसके बाद सर्व सर्वत्र परम पुरुष परमात्मा का गुणगान किया गया है, याद रखिएगा। इसमें सर्व सर्वत्र यानी हमेशा जो भी परम पुरुष यानी महान पुरुष थे वह वह परमात्मा के पास गुणगान करते हुए इसी पाठ को, मंगलम पाठ को, मंगलम पाठ के अनुसार पढ़ के ही वो सभी क्या किए हैं, परम पुरुष परमात्मा को क्या किए हैं, प्राप्त किए हैं। उसके बाद याद रखिएगा आप लोग, पर, परमात्मा के द्वारा ही यह संसार क्या होता है, व्यस्त और अनुशंसित है। याद रखिएगा, यह दुनिया जो चलता है ना यह परमात्मा के द्वारा चलता है और यह परमात्मा के द्वारा ही व्याप्त है। व्याप्त मतलब यह बनाया गया है, अनुशासित मतलब जो शांत रहते हैं, जिस प्रकार से मनुष्य रहते हैं वो सभी परमात्मा के द्वारा बनाया गया है। उसके बाद याद रखिएगा, सत्य की प्रकाष्ठा पराकाष्ठा ही ईश्वर का मूलत रूप है, मूलतः रूप है, ठीक है। याद रखिएगा, मूलत रूप है, प्रकाष्ठा पराकाष्ठा ही ईश्वर का मूलतः रूप है। उसके बाद याद रखिएगा, ईश्वर ही सभी सपत्त सपत्तियों का परम लक्ष्य है। तो ये हमारी थी आंसर फर्स्ट क्वेश्चन की। तो आप लोग याद रखिएगा, एक बार बोल देता हूँ मैं फिर से, उपनिषद वैदिक वाङ्मय का अभिन्न अंग है, इसमें दर्शन शास्त्र सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है, सर्वत्र, ठीक है, सर्वत्र परम पुरुष परमात्मा का गुणगान किया गया है, परमात्मा के द्वारा ही संसार व्याप्त और अनुशंसित है, सत्य की पराकाष्ठा ही ईश्वर का मूल रूप है।
ईश्वर ही सभी तपस्वियों का परम लक्ष्य है। तो आप लोग इस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में लिख दोगे ना तो आपको दो नंबर डेफिनेटली मिलेगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है पहली क्वेश्चन, आप लोग स्क्रीनशॉट भी मार लेना। आप चलिए अगली क्वेश्चन को देखिए। आप लोग हम जो भी क्वेश्चन करवाएंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट और पूछा जाता है। देखिए ये सवाल पीछे पिछले साल पूछा गया है, आत्मा का स्वरूप क्या है, पाठ के अनुसार ही हमें बताना है, मतलब पाठ में जिस प्रकार से बताया गया है उसके अनुसार हमें बताना है। तो आत्मा का स्वरूप क्या है, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं आंसर। आंसर है यह दिया गया है कठोपनिषद में आत्मा के स्वरूप का बड़ा ही अपूर्ण विश्लेषण किया गया है। याद रखिएगा कठोपनिषद जो हमारा एक ग्रंथ है उसमें क्या गया किया गया है, तो उसमें आत्मा का जो स्वरूप है उसका बड़ा ही अपूर्ण अपूर्ण विश्लेषण किया गया है। उसके बाद आप लोग याद रखिएगा आत्मा मनुष्य की हृदय रूपी गुफा में अवस्थित है। हमारा जो हृदय है इसी में आत्मा जो है ना अवस्थित है, रहती है, तो आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद याद रखिएगा यह अणु से भी सूक्ष्म, यह महान से भी महान, यानी अणु से भी यानी छोटा से भी छोटा जिसको हम लोग देख ही नहीं सकते हैं, और यह महान से भी महान है, महान से भी महान की बहुत महान है, जिसकी कोई मान लो कोई व्यक्ति बहुत महान है, अच्छा काम कर रहा है और वह किसी को बताता नहीं कि मैंने काम किया है। आपके लिए ही मान लो आपके पास मान लो कभी कॉपी किनने के लिए रुपया नहीं था तो आपको दस रुपया दे दिया, मतलब वह खुद से नहीं दिया, किसी के द्वारा भेजवा कर दे दिया और वो अपना नाम नहीं लिया, बस उसी को कहा जाता है महान से भी महान भी है। इसका रहस्य समझने वाला सत्य सत्य का अब अवने अवनेशन करता है, यानी कि इसका जो रहस्य जानना चाहता है आत्मा का, वह क्या करेगा, मृत्यु, वो अपना मृत्यु करके वह परमात्मा के पास जाएगा, तभी वह क्या करेगा, इस आत्मा का आत्मा का रहस्य जान सकता है। उसके बाद यह जो है ना शोक रहित होता है। ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है आत्मा कैसा होता है, तो ऑप्शन में दे देगा आपको शोक रहित, तो आप लोग शोक शोक रहित भी मानना, ठीक है। तो ये दो नंबर सवाल थी, एक बार और बोल देता हूँ आप लोग सुन लेना। कठोपनिषद में आत्मा के स्वरूप का बड़ा ही अपूर्ण विश्लेषण किया गया है। आत्मा मनुष्य की हृदय रूपी गुफा में अवस्थित है। यह अणु से भी सूक्ष्म, महान से भी महान, इसका रहस्य समझने वाला सत्य का अन्वेषण करता है, यह शोक रहित है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट इसका भी मार लेना। आप चलिए अगली क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन देखना आप लोग तीन नंबर पूछा जाता है, मंगलम पाठ का पांच वाक्यों में परिचय है। सिंपल सी बात है, मंगलम पाठ जो है हमारा इस इसका जो पूरा पाठ है इसमें हमें क्या करना है, ज़्यादा नहीं पांच वाक्य में ही लिखना है। पांच वाक्य का मतलब क्या हुआ, पांच वाक्य का मतलब हो जाता है इस प्रकार से पांच लकीर, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, पाँच ही है। ये थोड़ा मोबाइल में हम इसको टाइपिंग किया ना पीडीएफ में तो ये छः लग रहा है, लेकिन पाँच ही है। तो आप लोगों को इस प्रकार से लिखना तो एग्जाम एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए आंसर देख लेते हैं हम लोग। सिंपल सी आप लोग समझना, बस याद रह जाएगा, मैं जो बोलता हूँ आप लोग समझना याद होगा। आप देखिए इस पाठ में चार मंत्र क्रमशः हैं। इस इस पाठ में मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं, तो चार मंत्र हैं, तो आप लोग वो लिखना, चार मंत्र है, कौन कौन है तो वो भी लिखेंगे हम लोग। क्या है, तो पहला जो है ना यशावशेष, ठीक है, यावशेष चूंकि कंठ चूँकि मन मुंडक तथा श्वेताश्वतर नामक उपनिषद में विद्युत, ठीक है, विशुद्ध आध्यात्मिक ग्रंथों के रूप में उपनिषदों का महत्व है। तो समझना एक बार और आप देखिए, इस पार्ट में चार मंत्र हैं। कौन कौन मंत्र हैं तो याद रखिएगा, ईशावास्य, कंठ, कंठोपनिषद, ठीक है, मुंडकोपनिषद तथा इसे श्वेताश्वतर निषद नामक उपनिषदों का विशुद्ध, ठीक है, यानी कि बहुत शुद्ध आध्यात्मिक ग्रंथों में, ग्रंथों के रूप में उपनिषदों का महत्व दिया गया है। इन्हें पढ़ने से परम सत्ता के प्रति अशुद्ध अश्रद्धा, अश्रद्धा उत्पन्न होता है, मतलब श्रद्धा उत्पन्न हो जाता है। इस पाठ को जब आप लोग पढ़िएगा मंगलम पाठ को गहराई से, तो आपको परम परमात्मा यानी ईश्वर के प्रति क्या होगा, श्रद्धा उत्पन्न होगा। कहोगे हाँ मुझे ईश्वर सच में होते हैं। उसके बाद आप लोग याद रखिएगा सत्य के अवन्वेषण, ठीक है, सत्य के अवन्वेषण की प्रवृत्ति होती है, यानी हम हमारे अंदर सत्य बोलने का, सत्य क्या है दिखने का, ये सभी हमारे अंदर क्या होता है उत्पन्न हो जाता है, अच्छाइयों को अच्छाई काम करने का, ये सब पढ़ने हैं तो। उसके बाद याद रखिएगा तथा आध्यात्मिक खोज की उत्सुकता होती है, यानी आध्यात्मिक क्या मत क्या हुआ कि पढ़ने लिखने का मन में बहुत भाव उत्पन्न होता है इस पाठ को पढ़ने से। और उसके बाद याद रखिएगा आप लोग उपनिषद, ठीक है, उपनिषद ग्रंथ विभिन्न वेदों से संबंध है। उपनिषद जो ग्रंथ है, उपनिषद यह विभिन्न ग्रंथों से क्या हुआ, विभिन्न वेदों से संबंध रखती है। तो याद रखिएगा ये थी हमारी तीन नंबर क्वेश्चन। हो सके तो आप लोग स्क्रीनशॉट मार लो, ठीक है। आप चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। सभी छोटी छोटी क्वेश्चन है लेकिन बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोगों को पढ़ना चाहिए। आप लोगों को एकदम अभी से ही मैं कहूँगा कॉपी कलम निकाल लो और नोट कर लो आप लोग इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये क्वेश्चन डेफिनेटली बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। ये मैं सौ परसेंट गारंटी लेता हूँ, पूछा जाता है ये सब क्वेश्चन, ठीक है। आप चलिए क्वेश्चन है चार नंबर कहता है महान लोग संसारी संसार रूपी सागर को कैसे पार करते हैं। सिंपल सी बात है, जो महान लोग होते हैं, महान लोग जो होते हैं वह इस संसार के संसार का सागर दे दिया है नाम, यह जो संसार है इस संसार को पार करके परम परमात्मा, ठीक है, परम परमात्मा जो हमारे ईश्वर हैं, ईश्वर कह सकते हो, अल्लाह कह सकते हो, मुस्लिम लोग अल्लाह कहते हैं, आप लोग जो कह सकते हो, वो सभी कैसे जाते हैं अपने ईश्वर के पास, अल्लाह के पास। तो चलिए आंसर देखते हैं। सिंपल सी आंसर होगी, आप लोग समझना। देखिए आंसर क्या है, श्वेता स्वतर, श्वेताश्वर उपनिषद में बताया गया है कि ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग में अंतर स्पष्ट करते हैं। देखिए आपसे बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है कि ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग का अंतर किस उपनिषद में बताया गया है, तो याद रखिएगा श्वेता श्वेतर, श्वेता श्वेत स्वेटर में बताया गया है, ठीक है। तो चलिए श्वेताश्वर उपनिषद में ज्ञानी और अज्ञानी लोग में अंतर स्पष्ट करते हुए महर्षि वेद व्यास जी, महर्षि कौन, महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं कि ज्ञा अज्ञानी लोग अंधकार, ठीक है, अंधकार स्वरूप और ज्ञानी लोग प्रकाश स्वरूप हैं। सिंपल सी बात है, महर्षि वेद व्यास जी का कहना है कि ये जो अज्ञानी लोग हैं ये अंधकार स्वरूप यानी अंधकार की ओर चल जाते हैं, अंधकार में रहते हैं, और ज्ञानी लोग जो होते हैं वह प्रकाश स्वरूप में होते हैं, यानी प्रकाश की ओर रहते हैं, अच्छा ही काम करते हैं। ये कहना था कि इनका महर्षि वेद व्यास जी का। उसके बाद याद रखिएगा, महान लोग इसे समझकर मृत्यु को पार कर जाते हैं। मतलब ये नहीं कि मृत्यु सभी को आ जाए, वो नहीं होता है। यहाँ मृत्यु का अर्थ दिया गया है कि मृत्यु हुआ और वो परमात्मा के पास जाएगा सीधे, तो ये कहने का अर्थ है, ठीक है। नहीं तो मृत्यु तो किसी का भी हो जाता है, कोई नरक जाता है, कोई स्वर्ग जाता है, तो अंतर है ना, नरक और स्वर्ग में अंतर है, तो वही बताया गया है। उसके बाद याद रखिएगा, क्योंकि संसार रूपी सागर को पार करने का इससे बढ़कर अन्य कोई रास्ता ही नहीं है। याद रखिएगा, यदि आपको भगवान यानी ईश्वर के पास जाना है तो आपको अच्छा काम करना होगा, और यह बताया गया है श्वेताश्वतर उपनिषद में। और आपको इस इस उपनिषद को पढ़ने के बाद ही आप क्या करोगे, चाहोगे तो आप परमात्मा के पास जा सकते हो मरने के बाद, मृत्यु के उपरांत। तो ये थी हमारी चार नंबर क्वेश्चन। I hope आप सभी को यह क्वेश्चन समझ में आया होगा। यदि समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट भी करना और स्क्रीनशॉट मार लेना, और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को और पे प्रेस कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को लाइक करें। और यदि आप लोगों का फ्रेंड भी यदि क्लास टेंथ में पढ़ रहा है तो उनको इस वीडियो को शेयर करें और शेयर करने के बाद उनको बताएँ कि यहाँ पर पढ़ाई होता है और वो भी हमारे साथ जुड़े, ठीक है। तो चलिए ये आप लोग स्क्रीनशॉट मार लेना। हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगली क्वेश्चन देखिएगा, ये सवाल भी काफी बार पूछा जाता है। पूछता है विद्वान पुरुष ब्रह्म को किस प्रकार प्राप्त करता है। ब्रह्म ब्रह्मा ब्रह्मा का मतलब हुआ भगवान, जिसे ईश्वर कहते हैं। विद्वान पुरुष जो होते हैं वो भगवान को कैसे प्राप्त कर पाते हैं, तो वो हमें व्याख्या करना है। तो चलिए हम लोग करते हैं, सिंपल सी होगा, एकदम ईजी से समझेंगे हम लोग, ठीक है। देखिए उत्तर देखना आप लोग, मुंडकोपनिषद में महर्षि वेद व्यास जी का कहना है कि जिस प्रकार बहती हुई नदियां अपने नाम अर्थ नाम और रूप, ठीक है, नाम और रूप अर्थात व्यक्तित्व को त्याग समुद्र में मिल जाती है, उसी प्रकार महान पुरुष अपने नाम और रूप अर्थात अप, अपम, ठीक है, अहम आ, क्या है, अपम, अपम को त्याग ब्रह्म को प्राप्त कर लेता है। इसका कहने का सिंपल सी है, मुंडकोपनिषद में बताया गया है कि महर्षि मुंडकोपनिषद में महर्षि वेद व्यास जी का कहना है कि जो महान पुरुष होते हैं, जो महान पुरुष होते हैं वह बहती हुई नदियां में क्या होता है, बहती हुई नदियां जो है उसमें अपना नाम और जिस प्रकार से समझना आप लोग, जिस प्रकार से नदियां बहती हुई, जो नदियां बहती है, आप लोगों के पास यदि गांव गांव या शहर में आप लोग नदी नदी देखे होंगे, या मान लो गंगा है तो वह सभी मान लो नदी है तो वह क्या होता है, समुद्र में जाएगा, जैसे ही समुद्र वह क्या होता है, नाम और रूप को त्याग कर समुद्र में क्या होता है, मिल जाता है। समुद्र में जाएगा तो उसका नाम निशान ही पता नहीं चलता है। वही कहना है जो महान पुरुष होते हैं वो अपना नाम और रूप को क्या करते हैं, त्याग देते हैं। त्याग देने का मतलब क्या हुआ, अर्थात वो अपने व्यक्तित्व को ही त्याग देते हैं। किनको, वो अपने व्यक्तित्व को ही त्याग देते हैं और क्या होते हैं, वह सभी ब्रह्मा को प्राप्त कर लेते हैं। ठीक है, तो ये कहने का अर्थ है कि ना ही हमारा नाम चर्चा हो और ना ही हमारा रूप का चर्चा हो और हम अच्छे काम करें तो हमारा जो लक्ष्य है हम अपने क्या कर सकते हैं, हम बे महर्षि हम ब्रह्मा को प्राप्त कर सकते हैं। किनको, ब्रह्मा यानी ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और वीवीआई क्वेश्चन होता है, ये काफ़ी बार पूछा जाता है। तो आप लोग बोर्ड एग्जाम में जरूर इसको लिखना और आप लोग स्क्रीनशॉट हो सके तो मार लेना। ठीक है, आप चलिए आप लोग देखना छः नंबर सवाल क्या कहता है, तो सवाल कहता है मंगलम पाठ के आधार पर सत्य की महत्व सत्य की महत्ता पर प्रकाश डालें। काफ़ी बार पूछा गया है सवाल, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है सवाल, तो आप लोग समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहता है मंगलम पाठ के आधार पर हमें सत्य क्या है, इसकी महत्व महत्व महत्ता के बारे में बताना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग आंसर को। आप लोग बस सुनने का कोशिश करना, आप लोग सुनने का कोशिश करना तभी समझ में आएगा, क्योंकि रट्टा मारने से याद नहीं होता है। पहली बात ये है, यदि आपको अच्छी नंबर लाना है, 90 परसेंट लाना है, 80 परसेंट लाना है, जो भी लाना है, या 95 परसेंट लाना है, तो आपको पढ़ना होगा। जिस प्रकार से मैं समझाता हूँ समझो, हो सके आपको याद ना रहे क्वेश्चन तो आप लोग जो मेरी बात को अभी सुनोगे उसी बात को आप उसी अनुसार आप लिख दोगे बोर्ड एग्जाम में तो आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, आप देखिए आंसर देखते हैं। आंसर कहता है सत्य की महत्ता का वर्णन करते हुए महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं कि, सिंपल सी बात है, लिखना है बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार से, तो सत्य की महत्ता, ठीक है, सत्य की महत्ता का वर्णन करते हुए महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं कि हमेशा सत्य की जीत होती है, मिथ्या कदापि नहीं जीतता है। सिंपल सी बात है, सत्य हमेशा जीत लेता है, मिथ्या का मतलब होता है असत्य, जो असत्य बोलते हैं, जो असत्य व्यक्ति होते हैं वह कदापि नहीं जीतता है, और सत्य व्यक्ति जो होंगे वह नहीं जीतेंगे, और सत्य की जीत हमेशा होती है और सत्य की जीत नहीं होती है। आप लोग याद रखना। उसके बाद याद रखना, सत्य से ही देवलोक का रास्ता प्रशस्त होता है, यानी हम जब सत्य की राह पे चलेंगे तो हम देवलोक पहुंच सकते हैं, देवलोक का रास्ता हमें यही सत्य से ही मिल सकता है, सत्य बोलने से ही। उसके बाद याद रखना, मोक्ष मोक्ष प्राप्त करने वाले करने वाले ऋषि लोग सत्य को प्राप्त करने के लिए ही देवलोक जाते हैं। आप लोगों को मोक्ष प्राप्त करना है ना, मोक्ष प्राप्त का मतलब क्या होता है कि यदि हमारी डेथ हो जाए, हम मर जाए, तो हमारी हमारे आत्मा को शांति चाहिए ना, तो हमें क्या करना होगा, देवलोक जाना होगा। देवलोक, तो देवलोक कैसे जाएंगे, तो हम सत्य की राह पे जब चलेंगे, हम किसी का बुराई नहीं करेंगे, किसी का ज़्यादा मान लो कोई गरीब है तो उसका मजाक नहीं उड़ाएंगे, यही सब होता है सत्य का, ठीक है, सत्य का मोक्ष। तो हमें मोक्ष प्राप्त करना है तो ऋषि लोग, मोक्ष प्राप्त करने वाले ऋषि लोग क्या करते हैं, सत्य को प्राप्त करने के लिए देवलोक जाते हैं, क्योंकि देवलोक सत्य का खजाना है। देखिए यहाँ से एक और ऑब्जेक्टिव बनता है।
सत्य का खजाना कहाँ है पूछा जाता है, सत्य का खजाना कहाँ है, तो याद रखिएगा देवलोक में। ऑब्जेक्टिव में काफ़ी बार पूछा जा चुका है यह सवाल, तो आप लोग ऑब्जेक्टिव भी याद रखिएगा। तो चलिए ये थी हमारी चार नंबर क्वेश्चन, आपको समझ में आया या नहीं ये कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोगों को समझ में ना नहीं आता है तो आप लोग क्या करना, क्वेश्चन को वीडियो को स्किप करके पीछे कर लें और फिर से देखें, आपको समझ में डेफिनेटली आएगा। तो आप लोग स्क्रीनशॉट हो सके तो मार लेना। आप चलिए अगली क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिएगा सात नंबर सिंपल सी करता है, मंगलम पाठ के आधार पर आत्मा की विशेषता बतलाए। सिंपल सी बात है, हमें मंगल, अरे ये तो मंगलम पाठ ही है, मंगलम पाठ ही है यह चैप्टर, तो हमें क्या करना है, मंगलम पाठ जो भी क्वेश्चन देना पूछेगा मंगलम पाठ पर, तो हमें आत्मा का विशेषता बताना है, आत्मा का क्या क्या विशेषता होता है। तो आप लोग आंसर चलिए देखना, एकदम सुनना, सिंपल सी एकदम इजी से समझोगे, ठीक है। देखिए मंगलम, मंगलम पाठ, ये पाठ लिखा है, मंगलम पाठ में संकलित कठोपनिषद के लिए मंत्र में महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं। सिंपल से याद रखना, मंगलम सत्य का जो व्याख्या किया गया है वह कठोपनिषद में किया गया है। तो इसमें कठोपनिषद में महर्षि वेद व्यास जी कहते हैं कि प्राणियों की आत्मा हृदय रूपी गुफा में बंद है, मतलब कि हमारे हृदय में, हृदय जो हमारा है वहाँ पे क्या होता है, आत्मा बंद रहता है। या उसके बाद याद रखिएगा, यह सूक्ष्म से भी सूक्ष्म होता है, यानी छोटा से भी छोटा होता है जिसको देख ही नहीं सकते हैं, और महान से भी महान होता है कि मतलब बहुत महान है, बहुत महान है, वह बहुत अच्छा काम कर रहा है लेकिन किसी को पता नहीं चल रहा है, किसी को जानने नहीं दे रहा है, तो इसी को कहते हैं महान से भी महान। जैसे मान लो अभी मैं ही पढ़ा रहा हूँ तो आप लोग क्या फेस टू फेस मुझे देख रहे हो, मुझे पहचान रहे हो, नहीं पहचान रहे हो ना, तो यही बात होता है कि कोई भी काम मतलब करे, अच्छा करे, लेकिन अपना अपने आप को दिखाए नहीं, अपने आप को अपनी पहचान ना करवाए, बस यही होता है महान से भी महान लोगों का पहचान। तो याद रखिएगा। उसके बाद है, याद रखिएगा, उसके बाद इस आत्मा को बस में नहीं किया जा सकता है, मतलब कि आत्मा जो है ना इसे हम लोग बस में कदापि नहीं कर सकते हैं। उसके बाद याद रखिएगा, विद्वान लोग शोक रहित तो होकर परमात्मा अर्थात ईश्वर का दर्शन करते हैं। शोक रहित का मतलब होता है कि शांत रह के किसी को ना पता चले, जंगल में चल जाएंगे, दस साल बीस साल सौ साल दो साल रहते हैं, अभी भी रहते हैं। मध्य प्रदेश के जंगल में यदि आप लोग चल जाओ तो आप लोग देखोगे, एमपी जिसे हम लोग कहते हैं, देखोगे वहाँ पे बहुत खतरनाक खतरनाक जंगल होता है, क्योंकि मध्य प्रदेश में ही भारत का सबसे बड़ा जंगल है, ठीक है। तो वहाँ पे बहुत महर्षि वेद व्यास जी क्या करते हैं, वहाँ रहते हैं, तपस्या करते हैं और किसी को पता नहीं चलता है। कोई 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 होता है वैसा जो मतलब कोई कोई मान लो है ऋषि मुनि, उनको शेर बाघ खा भी जाता है, लेकिन कोई कोई वैसा होते हैं जो परमात्मा को प्राप्त कर पाते हैं, यानी परमात्मा के पास जाते हैं, ईश्वर का दर्शन कर पाते हैं। तो याद रखिएगा, इस प्रकार से आप लोग बोर्ड एग्जाम में लिखोगे तो आपको डेफिनेटली मैं कहता हूँ दो नंबर, ये तीन नंबर में भी पूछा जा सकता है, ये सवाल तीन नंबर तक का, तीन से चार नंबर तक का पूछा जाता है। एकदम ये मैंने छोटा में बताया है, लेकिन आपको थोड़ा और लगा के लिख देना है बोर्ड एग्जाम में, पाँच नंबर तक का सवाल यह पूछा जा सकता है, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगली क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। अगली क्वेश्चन है हमारी आठ नंबर सवाल कहता है उपनिषद को आध्यात्मिक ग्रंथ क्यों कहा जाता है? सिंपल सी बात है, उपनिषद तो जानते हैं हम लोग, उपनिषद को ही आध्यात्मिक ग्रंथ क्यों कहा जाता है? तो सिंपल सी बात आप लोग याद रखना, आध्यात्मिक ग्रंथ ग्रंथ कहने का अर्थ यह है कि उपनिषद से हम बहुत बातों को सीखते हैं, हम अपने वेदों के बारे में सीखते हैं और हम अच्छाइयों पर विजय पाने के बारे में सीखते हैं, हम सत्य को जानते हैं और सत्य को त्याग करते हैं, बस यही अर्थ है। ये भी लिख सकते हो बोर्ड एग्जाम में, और ना हो तो मैं आपको आंसर ही बता देता हूँ, जो लिखा है मैंने टाइप किया है उसके अनुसार ही आप लोग लिख सकते हो। तो देखना उत्तर, उपनिषद एक आध्यात्मिक ग्रंथ है, सिंपल सी बात है, उपनिषद एक आध्यात्मिक ग्रंथ है क्योंकि यह आत्मा और परमात्मा के संबंध के बारे में विस्तृत विस्तारित रूप में व्याख्या करता है, यानी विस्तारित रूप में बताता है। उसके बाद याद रखिएगा, परमात्मा संपूर्ण संसार में शांति स्थापित करते हैं, सभी तपस्वियों को परम लक्ष्य परमात्मा को प्राप्त करना ही है। सिंपल सी बात है, याद रखिएगा उपनिषद जो है यह एक आध्यात्मिक ग्रंथ है क्योंकि यह आत्मा और परमात्मा के संबंध के बारे में विस्तृत रूप से बताता है। परमात्मा संपूर्ण संसार, परमात्मा संपूर्ण संसार में शांति स्थापित करते हैं। सभी तपस्वियों का परम लक्ष्य एक ही होता है, वो परमात्मा को प्राप्त करे, ईश्वर को प्राप्त करे, देवलोक पहुंचे। तो ये हमारी थी लास्ट क्वेश्चन आठ नंबर। तो आप लोग याद रखिएगा इसको, हो सके तो आप लोग नोटबुक में क्या करिएगा, इसको लिख लीजिएगा, जिससे आपको एग्जाम के टाइम में आपको इसे क्या हो, रिवाइज करने में किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। तो चलिए हम लोग, ये हमारी थी मंगलम पाठ, हमने इसको समाप्त कर दिया। अब हम लोग देखते हैं अगली क्वेश्चन, अगली चैप्टर जो है हमारा पाटलिपुत्र वैभवम, उसको हम लोग इसी वीडियो में कवर करेंगे, उसका भी जितना भी इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा। तो चलिए पाटलिपुत्र वैभवम जो पाठ है इसका हम लोग जानते हैं। पहले तो याद रखिएगा पाटलिपुत्र वैभवम का अर्थ होता है कि पटना का वैभव, पटना के बारे में हमें जानकारी देना, ये इसका अर्थ होता है। तो आप लोग याद रखिएगा। आप चलिए बढ़ते हैं प्रश्न आंसर की ओर। तो देखिए पहली प्रश्न कहती है, पहली प्रश्न कहती है प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में पाटलिपुत्र की व्याख्या किस रूप में की गई है, किस रूप में थी? सिंपल सी बात है, याद रखना है आप लोगों को, प्राचीन ग्रंथ जो प्राचीन संस्कृत जो ग्रंथ है उसमें पाटलिपुत्र का जो व्याख्यात रूप है वह किस रूप में किया गया था। तो चलिए आंसर को देखते हैं बिना टाइम गवाए हुए हम लोग, ठीक है, समझने का आप लोग कोशिश कीजिएगा। प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में और पुराणों में पाटलिपुत्र का नाम जो है ना एक पुष्प पुष्पपुर या कुसुमपुर माना जाता है। तो आप लोग समझना पुष्पपुर का अर्थ क्या होता है, डेफिनेटली समझोगे तो याद रहेगा। देखिए पुष्पपुर का अर्थ होता है कि जब पटना था बहुत समय पहले, आज से करीब पच्चीस सौ वर्ष पहले पटना का जब समय था तो वहाँ क्या होता था कि पटना के आसपास में बहुत बड़ा फूलों का खेती किया जाता था, जिसका, जिस वजह से कुसुमपुर यानी कुसुम, कुसुम की खेती जिसे कहते हैं ना, कुसुम में फूल पीला पीला सा निकलता है। मैं आपको डायग्राम भी बना के समझा देता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। तो जैसे देखिए ये इस प्रकार से रहता है फूल, इसमें थोड़ा थोड़ा सूरज, सूरजमुखी जिसे आप लोग कहते हो, इस प्रकार का खेती किया जाता था। तो इसके कारण क्या होता था, तो उसका नाम जो पड़ गया था, एक पुष्पपुर पड़ गया, पड़ गया था, एक कुसुमपुर पड़ गया था। उसके बाद याद रखिएगा इस नगर के समीप पातर पुरुषों का उत्पादन, पुष्पों का उत्पादन होता था। वही मैंने बताया ना, मतलब कि यहाँ इस, इस शहर के समीप जो है फूलों का उत्पादन बहुत होता था, खेती होता था। याद रखिएगा उसके आगे संभवतः पाटलिपुत्र शब्द भी यहाँ पातल पुष्पों, पातल पुष्पों के प्रलंबित होने के कारण ही प्रचलित हुआ। मतलब कि पा-, पाटलिपुत्र जो नाम है या जो नाम है या पुष्पों के कारण ही फूलों की खेती जो होता था उसी के कारण प्रचलित हो गया था नाम। उसके बाद याद रखना है शरत, शरत काल में कैमुदनी महोत्सव होता था। मतलब कि वहाँ पे जब पाटलिपुत्र ग्राम था तो जिस समय पाटलिपुत्र नाम था पटना का, उस समय यहाँ पर कैमोडनी महोत्सव मनाया जाता था, मनाया जाता था। तो यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव बनता है कि कैमोडनी उत्सव कहाँ मनाया जाता था, तो याद रखिएगा पटना में, यह एक ऑब्जेक्टिव बनता है। उसके बाद याद रखिएगा यह महा, महोत्सव दुर्गा पूजा के अवसर पर, अवसर सा दृष्टिगत होता है, यानी कि कैमोडनी महोत्सव जो होता था या दुर्गा पूजा के अवसर पर ही मनाया जाता था। तो ये थी हमारी एक नंबर क्वेश्चन पाटलिपुत्र वैभवम पाठ की। तो इसे आप लोग स्क्रीनशॉट मार लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और यह सवाल दो नंबर के एग्जाम, दो नंबर के, दो नंबर के लिए पूछा जाता है, तो आप लोग इसको जरूर याद कीजिएगा। आप चलिए अगली क्वेश्चन को आप लोग देखना। सवाल कहता है पाटलिपुत्र नगर के वैभव का वर्णन करें। पाटलिपुत्र नगर जो है इसके वैभव यानी इसके, इसका क्या-क्या काम था, क्या-क्या नाम था, क्या-क्या अनेकों दृष्टि था, इसके बारे में हमें पूरा परिचय में डिटेल में बताना है। तो चलिए बताते हैं हम लोग। बताने में क्या है, हम बताएंगे, आप लोग समझने का कोशिश करना तो याद ही हो जाएगा। देखिए उत्तर देखना आप लोग। पाटलिपुत्र प्राचीन काल से ही अपनी वैभव परंपरा के लिए विख्यात रही है, यानी पटना जो है प्राचीन काल से ही वहाँ पे बहुत सारे क्या है तो ताजमहल क्या है, ये गोलघर है और भी बहुत सारे हैं चीज़ें जिनके कारण वह अभी प्रसिद्ध पहले से ही था। उसके बाद याद रखिएगा विदेशी यानी विदेशी विदेशी यानी लोग, विदेशी लोग आकर स्मरणों में यहाँ अनेक उत्कृष्ट संपदाओं का वर्णन किया है। यानी कि विदेशी लोग जो आते थे पहले यहाँ हमारे पटना में, तो पटना में आकर यहाँ पर क्या किया, अनेकों उत्कृष्ट बनाए, यहाँ पे अनेकों प्रकार का घर हुआ, अनेकों स्थल हुआ बनाए थे। तो उसके बाद याद रखिएगा मेगास्थनीज ने लिखा है, मेगास्थनीज ने लिखा है कि चंद्रगुप्त मौर्य काल में यहाँ की शोभा शोभा ठीक है, शोभा और रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी। यानी किनका कहना है तो ऑब्जेक्टिव में पूछता है चंद्रगुप्त मौर्य के काल में पटना की रक्षा व्यवस्था कैसी थी, तो याद रखिएगा शोभा कैसी थी तो अत्यंत उत्कृष्ट थी। क्या होगी, अत्यंत उत्कृष्ट थी। तो याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव में भी बन जाता है। तो हम लोग सब्जेक्टिव की बात करें तो वो भी जानते जाते हैं, ठीक है।
यहाँ तक हमने जान लिया कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय वहाँ की रक्षा व्यवस्था एकदम उत्कृष्ट थी। उसके बाद याद रखिएगा अशोक काल में यहाँ निरंतर समृद्धि रही है, यानी कि अशोक जब वहाँ के राजा थे, ठीक है, अशोक जब वहाँ के क्या थे, तो याद रखिएगा कहाँ हैं भाई, चलिए अशोक जब वहाँ के राजा थे तो वहाँ की रक्षा व्यवस्था क्या थी, समृद्ध थी। पूछता भी है कि अशोक के समय में पटना की रक्षा व्यवस्था कैसी थी, तो निरंतर समृद्ध थी, ये आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद देखिए आप लोग, कवि राजशेखर ने अपनी रचना काव्यमीमांसा में एक ऐसी बात लिखी है कि यहाँ बड़े बड़े कवि व्याकरण, ठीक है, व्याकरण भास्कर यहाँ परीक्षित हुए हैं। सिंपल सी बात है, अशोक का, अशोक जी का कहना है, किनका, अशोक जी का कहना है कि आप लोग याद रखिएगा राजशेखर जी का, कवि राजशेखर कवि थे, और कवि राजशेखर जी का कहना था कि यहाँ की उन्होंने लिखा है किसमें, कवि राजशेखर, ये पूछा, पहले आप लोग ऑब्जेक्टिव एक जान लो, पूछता है राजशेखर जी कौन सा काव्य की रचना किए हैं, तो याद रखिएगा काव्य मीमांसा, एक ऑब्जेक्टिव यहाँ से भी आ जाता है, ठीक है। तो आप, आप लोग याद रखना का कवि राजशेखर ने अपनी काव्यमीमांसा में ऐसी बात लिखी है, यहाँ बड़े बड़े जो कवि थे, व्याकरण थे, व्याकरण, ठीक है, और भास्कर यहाँ परीक्षित हुए, यानी यहाँ से पढ़े लिखे हैं, बड़े बड़े वैज्ञानिक, बड़े बड़े लेखक। उसके बाद याद रखिएगा आज पाटलिपुत्र नगर पटना नाम से क्या है, प्रसिद्ध है। अभी के समय में पाट, पहले तो पाटलिपुत्र नाम चलता था, लेकिन अभी के समय में पटना नाम से प्रसिद्ध हो गया है। यहाँ संग्रहालय है, संग्रहालय है, गोलघर है, जैविक उद्यान है इत्यादि दर्शनीय स्थल यहाँ पर अवस्थित है। आप लोग पटना कभी घूमने जाओगे तो वहाँ देखोगे संग्रहालय है, गोलघर है, जैविक उद्यान है और भी बहुत सारे अनेकों स्थल उपस्थित हैं। उसके बाद याद रखिएगा इस प्रकार पाटलिपुत्र प्राचीन काल से आज तक, आज तक विभिन्न क्षेत्रों में वैभव धारण किया है। मतलब कि प्राचीन काल से ही चलते आ रहा है, कब से, प्राचीन काल से ही चलते आ रहा है और अभी के समय में भी बहुत वैभव है, बहुत विशाल बन चुका है, ठीक है। पटना, पटना जो है ना, ऐसा कोई शहर नहीं होगा इंडिया में, कोई ऐसा जगह नहीं होगा जो पटना के बारे में नहीं जानता होगा, या विदेश में भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जो आते हैं यहाँ पे विदेशी लोग घूमने के लिए, तो कोई नहीं, मतलब बहुत लोग जानते हैं पटना के बारे में, ठीक है। पटना बहुत विशाल हो गया है। इतना तक आप लोगों ने जान लिया। तो आप, आप लोग याद रखिएगा जिसका संकलित रूप संग्रहालय में देखने को मिलता है। यदि आप लोगों को कभी मौका मिले पटना में जाने का तो आप लोग संग्रहालय जरूर जाना। संग्रहालय किसको कहते हैं, तो पुस्तकालय को। वहाँ एक बहुत बड़ा संग्रहालय है पटना म्यूजियम में, पटना म्यूजियम स्थान है के वहाँ पे आप लोग कभी जाना तो देखना, वहाँ पे आपको पटना की जो इतिहास है ना उसके बारे में आप लोगों को पूरा डिटेल में जानकारी मिल जाएगा, वहाँ का गाइड आप लोगों को समझाएगा। तो चलिए ये थी हमारी क्वेश्चन कितने नंबर, हो सके तो आप लोग स्क्रीनशॉट मारना। ये पाँच नंबर के सवाल में पूछा जाता है, ये पाँच नंबर के सवाल में पूछा जाता है, दो नंबर सवाल, तो आप लोग इसको नोट कर लो, हो सके तो स्क्रीनशॉट मार लो, आप लोग बाद में भी नोट कर लेना, ठीक है। तो आप लोग समझते जाना, इसी प्रकार से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग करवा रहे हैं, तो आप लोग समझने का कोशिश करना।
आप चलिए ये सब सवाल तो दो नंबर का है, दो नंबर में पूछता है, ठीक है। सवाल कहता है पाटलिपुत्र वैभवम पाठ के पांच वाक्यों में परिचय है, मतलब पाट पटना के बारे में हमें पांच वाक्यों में क्या करना है, आंसर लिखना है। तो चलिए आंसर लिखते हैं। इसमें बिहार की राजधानी पटना के प्राचीन महत्व महत्व का निरूपण करने के साथ साथ ऐतिहासिक परंपरा से आधुनिक राजनी राजधानी के प्रसिद्ध स्थलों का भी निरूपण किया गया गया है। इस पाठ को कंठस्थ, ठीक है, कंठाग्र करके छात्र किसी वाक प्रसिद्ध प्रतिष्ठा में ले सकते हैं। सिंपल सी बात है समझना, मैंने आपको समझाया नहीं, समझा देता हूँ एकदम इजी से। देखिए इसमें जो है ना पाटलिपुत्र वैभव के बारे में हमें बताना है, तो याद रखिएगा मैं जो बोलता हूँ ना पांच वाक्य कह रहा पटना के बारे में पांच वाक्य कह रहा लिखने के लिए, तो हम ये ये छोड़ो, इसको नहीं लिखना, मैं जो बोलता हूँ आप लोग नोट कर लो कॉपी में, याद रखना। आ, पटना जो है ना यह बिहार की राजधानी है और पटना का पुराना नाम जो था वह पाटलिपुत्र नाम था और उससे पहले का नाम जो था वह कुसुमपुर और पुष्पपुर था। और यहाँ पे आप लोग याद रखना यहाँ पर गंगा नदी है, पटना के दक्षिण दिशा में गंगा नदी बहती है और गंगा नदी के ऊपर एक क्या है तो याद रखिएगा एक गांधी सेतु नामक पुल है। क्या है? गांधी सेतु नामक, ठीक है, गांधी, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा गांधी सेतु नामक पुल बहती है, ब्रिज है दो, जो कि एशिया महादेश का सबसे बड़ा पुल है। इतना लिख दोगे, उसके बाद लिख देना यहाँ पर गोलघर है, संग्रहालय है, बहुत सारे अनेकों जैविक स्थल है, ठीक है, तो ये लिख देना। और इतना लिखने के बाद आप लोग कुछ नहीं लिखना, एक और लिख देना कि पटना में पटना का इतिहास करीब पंद्रह सौ वर्ष पुराना है, बस इतना लिख दोगे ना, मैंने जो बोला इसको याद रखने का जरूरत ही नहीं है, बस आपको कितना नंबर, दो नंबर दे देगा, इतना ही लिखना है आप लोगों को, ठीक है, तो आप लोग लिख लेना। चलिए अगली क्वेश्चन को देखते हैं। अगली क्वेश्चन कहता है चार नंबर, कवि दामोदर गुप्त के अनुसार पाटलिपुत्र कैसा नगर है, यानी दामोदर गुप्त जी का कहना है कि पाटलिपुत्र नगर कैसा है वो हमें बताना है। तो चलिए जानते हैं आंसर, जानते हैं क्या है। तो कवि दामोदर गुप्त के अनुसार पाटलिपुत्र यानी पटना, पटना महानगर पृथ्वी पर बसे नगरों, मतलब महानगर पृथ्वी पर बसे नगरों में श्रेष्ठ है, यानी पृथ्वी पर जो पटना नगर बसा है यह महानगरों से भी सबसे श्रेष्ठ है, सबसे बड़ा है। यहाँ सरस्वती के वंशज यानी विद्वान लोग बसते हैं, यानी कि पटना में सरस्वती के वंशज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। सरस्वती के वंशज यानी कि सरस्वती माता के बेटे जो हैं वो सभी यहाँ पर बसते हैं, बेटियाँ बसते हैं और वो सभी विद्वान लोग यहाँ पर बसते हैं, रहते हैं, ठीक है। पटना में कवि ने इस महानगर की तुलना इंद्र, ठीक है, इंद्र की भरी पूरी नगरी से की है, यानी इंद्र भगवान की जैसी नगरी होती है उससे तुलना की है, किसकी, पटना की। तो याद रखना है आप लोगों को, ये सवाल पूछता है बोर्ड में बार बार, तो आप लोगों को इसको वीवीआई करके नोट करके रखना है, ये सवाल पूछेगा डेफिनेटली चार नंबर, ठीक है। तो ये थे हमारी चार नंबर क्वेश्चन। आप चलिए बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर, ठीक है।
आप देखिए कहता है पाँच नंबर सवाल, पाटलिपुत्र को शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों जाना जाता है? अरे भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट, जो जो मैंने पीछे बताया ना वो सभी भी आप लोग लिख दोगे ना चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए बता ही देते हैं, पाटलिपुत्र को जो है ना पटना को प्राचीन के परीक्षा का शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों कहा जाता है? तो हम लोग जानते हैं आंसर, एकदम आंसर जानेंगे तभी तो बोर्ड में अच्छा नंबर आएगा ना, ठीक है। देखिए राजशेखर रचित, राजशेखर जी ने रचना किया था काव्य मीमांसा का, और इस काव्य में उस, इस काव्य से हमें जानकारी मिलती है कि पाटलिपुत्र शिक्षा का एक प्राचीन केंद्र है, ठीक है, केंद्र था। यहाँ संस्कृत के अनेकों विद्वान हुए थे, संस्कृत के अनेकों विद्वान जो है पटना में ही हुए थे, और वो कौन कौन थे? तो पाणिनि थे, पिंगल थे, वररुचि थे तथा पतंजलि, पतंजलि की परीक्षा, ठीक है, यही ली गई थी, यानी पटना में ही इन सभी का परीक्षा लिया गया था। किनका किनका? तो याद रखिएगा पाणिनि, पिंगल, वररुचि, पतंजलि, और ठीक है, और इन्होंने व्याख्यात रूप की थी, यानी व्याख्यात रूप से इन्होंने पढ़ी थी। तो याद रखिएगा ये सभी जो नाम मैंने बताया क्या क्या, पाणिनि, पिंगल, वररुचि, पतंजलि, ये संस्कृत के महान कवि थे, ये महिलाओं का नाम है, महिलाएं थी, और इन सभी का शिक्षा, इन सभी ने शिक्षा पटना से ही लिया था, पटना से ही लिया था। तो याद रखना आप लोग, ये सवाल पूछता है आपको, ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है कि संस्कृत के लेखक निम्न में से कौन है, तो ऑब्जेक्टिव में देगा पाणिनि, पिंगल, वररुचि, पतंजलि, कोई भी दे दे, पाणिनि दे तो पाणिनि में टिक मारना, पिंगल दे तो पिंगल में, वररुचि दे तो वररुचि में, पतंजलि में दे दो तो पतंजलि में मारना टिक। तो आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट मार लो, काफी इंपॉर्टेंट होता है, सभी सवाल पूछा जाता है। आप चलिए अगली क्वेश्चन को आप लोग देखना, छह नंबर कहता है चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, तथा अशोक के समय पाटलिपुत्र कैसा नगर था। चंद्रगुप्त के समय में साथ में अशोक के समय में पटना का नगर कैसा था? तो याद रखना आप लोगों को, चंद्रगुप्त मौर्य के समय पाटलिपुत्र की रक्षा व्यवस्था काफ़ी मजबूत थी। चंद्रगुप्त के समय पटना की रक्षा व्यवस्था काफ़ी मजबूत था, वहीं यह सुंदर नगर था। मतलब जब चंद्रगुप्त वहाँ के राजा थे तो पटना का पटना की रक्षा व्यवस्था बहुत मजबूत था और यह सुंदर नगर था। वहीं अशोक की सब बात करें तो अशोक के शासनकाल में इस नगर का वैभव और अधिक समृद्ध हो गया था, यानी चंद्रगुप्त से भी अच्छा हो गया था। किनके समय में? तो अशोक के समय में। तो याद रखना आप लोगों को, ये सभी सवाल दो नंबर के एग्जाम में दो नंबर के लिए पूछा जाता है, तो आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आप चलिए अगली क्वेश्चन को देखते हैं। अगली क्वेश्चन कहता है पाटलिपुत्र का प्राचीन महोत्सव वर्णन करें। महा महोत्सव यानी महान महान पर्व क्या क्या हैं, तो याद रखेगा वहाँ का महान पर्व था कैमुदनी, क्या था कैमुदनी, और क्या था, एक था आनंद गमन, ठीक है, यही सभी जो था, दुर्गा पूजा था, सरस्वती पूजा था, बस तीन ही था। इस प्रकार से भी लिख सकते हो। चलो आंसर ही देख लेते हैं। पाटलिपुत्र से पाटलि पटना जो पाटलिपुत्र से शरद काल, शरद काल में कैमूर, कैमूरनी महोत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया जाता था, ठीक है। पटना में शरद काल के मतलब ठंड के समय में कैमूरनी महोत्सव जो है ना बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता था। सभी नगरवासी आनंद गमन, ठीक है, सभी नगरवासी इस अवसर पे आनंद गमन होते थे, कभी काफ़ी खुश होते थे। और इस समारोह का विशेष प्रचलन चंद्रगुप्त वंश, गुप्त वंश के शासन काल में था। यानी जब गुप्त वंश चंद्रगुप्त का जब शासन था तो उस समय में यह जो पर्व था कैमूरनी महोत्सव, यह काफ़ी महत्व था, काफ़ी शासन काल में रहता था, काफ़ी प्रचलित था उनके समय में। और अब अब बात करें तो आजकल इस तरह का इस तरह इस आप आजकल जिस तरह दुर्गा पूजा मनाई जाती है उसी प्रकार प्राचीन काल में कैमूरनी महोत्सव मनाया जाता था। तो दुर्गा पूजा आप लोग देखे होंगे जिस प्रकार से मनाया जाता था, मनाया जाता है अभी के समय में, उसी प्रकार से मनाया जाता था पहले के समय में कैमूरनी महोत्सव। तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा, उसी प्रकार उसी प्रकार प्राचीन काल में कैमूरनी महोत्सव मनाया जाता था। तो सिंपल सी क्वेश्चन थी हमारी छः सात नंबर, तो ये भी पूछा जाता है, तो आप लोग याद रखना, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है जो भी मैं करवा रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और बोर्ड एग्जाम में डेफिनेटली ये सब सवाल पूछा जाता है, ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। आप देखिए एक सवाल आता है, सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना नगर क्यों महत्वपूर्ण है? तो सिंपल सी बात है, पटना में जो है ना गुरुद्वारा है, ठीक है, गुरु नानक जी जो हैं वो पटना में ही क्या लेते थे, गुरु गोविंद सिंह, ठीक है, क्या आप लोग याद रखिएगा, गुरु गोविंद सिंह का जो जन्म है पटना में ही हुआ था, जिसके कारण पटना में गुरुद्वारा है, तो ये भी लिख सकते हो। मैंने छोटा सा हिंट दिया, आप जरिए आंसर को देख लेते हैं। आंसर लिखना है, सिख संप्रदाय के लोगों के लिए प्राचीन पटना यानी पटना जो है ना पूजनीय स्थल अवस्थित है। अभी के समय में भी सिख संप्रदाय के जो लोग हैं वह पटना में आते हैं और पूजा करते हैं गुरु गुरु गोविंद सिंह का, ठीक है। यहाँ उनके उनके दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। यानी गुरु सिख के सिख के जो दसवें गुरु थे, कौन थे दसवें गुरु? तो गुरु गोविंद सिंह जो थे उनका जन्म जो है ना पटना में ही हुआ था। यह स्थल गुरुद्वारा के नाम से जाना जाता है, यानी जहाँ गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था वहाँ आप तो गुरुद्वारा बना दिया गया है, तो जिसके कारण गुरुद्वारा के नाम से यह जाना जाता है। देश विदेश से सिख संप्रदाय के अलावा अन्य संप्रदाय के तीर्थयात्री यहाँ दर्शन के लिए आते हैं। सिंपल सी बात है, याद रखिएगा, देश विदेश से ही नहीं, सिर्फ देश से नहीं विदेश से भी लोग आते हैं पटना में, और वह सभी क्या करते हैं, सिख संप्रदाय के अलावा सिख संप्रदाय के जो लोग होते हैं वो, और उनसे जो हट के होते हैं, उनसे हट के भी जो लोग होते हैं वो सभी भी तीर्थ यात्रा पे यहाँ दर्शन के लिए आते हैं पटना में, ठीक है। तो ये हमारी थी आठ नंबर क्वेश्चन। आप लोगों को समझ में आया नहीं कमेंट करके जरूर बताना, हो सके तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी मार लेना। तो चलिए आप देखते हैं नौ नंबर सवाल को, ठीक है। नौ नंबर सवाल क्या करता है, तो सिंपल सी सवाल है, आप लोग समझने का एकदम सिंपल से कोशिश करना और तभी बोर्ड एग्जाम में आप लोग अच्छा नंबर गेन कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन है, लेखक पाटरी, ठीक है, लेखक पाटलिपुत्र वैभव पाठ से हमें क्या संदेश देना चाहते हैं? यानी पटना का जो लेखक है, ठीक है, जो लेखक है वो हमें इस जो पटना का है पाटलिपुत्र वैभवम, इस पाठ के अनुसार हमें क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या सीख देते हैं। तो चलिए लिखते हैं। ये सवाल पूछा जाता है काफ़ी बार, तो आप लोगों को लिखना है क्या, तो सिंपल से समझना। लेखक का कहना है कि प्राचीन काल में पाटलिपुत्र एक महान नगर था। हम लोग भी जानते हैं कि पाटलिपुत्र पहले के समय में प्राचीन काल में महान था, महान नगर था। यहाँ शिक्षा, वैभव और समृद्धि थी, यानी वहाँ पर शिक्षा भी थी और विशाल भी था हुआ और समृद्धि वहाँ लोग भी रहते थे, बहुत बड़े बड़े जो विद्वान लोग थे वो रहते थे। उसके बाद याद रखिएगा, मध्यकाल में इसकी स्थिति ठीक नहीं थी, मध्यकाल में इसकी स्थिति ठीक नहीं थी, ठीक है, नहीं थी, ये आप लोग याद रखना। लेकिन मुगल काल में इस नगर का पुनः उद्धार हुआ था। मुगल काल का जब यहाँ पर क्या हुआ, शासन हुआ था, तो वहाँ पर क्या हुआ, तो पटना का इतिहास क्या हुआ, उद्धार हो गया। यहाँ पर अच्छी अच्छी व्यवस्थाएं आ गई तथा अंग्रेज के शासन काल में, शासन काल से लेकर वर्तमान में इस नगर का अत्यधिक विकास हुआ है। देखिए, जब से हमारा देश क्या हुआ था, गुलाम हुआ था, तो जब अंग्रेज लोग आए थे पटना, तो उनके काल में पटना का जो पटना जो था वह उसका काफ़ी शासनकाल सुधरा था और वर्तमान से लेके अभी तक, अभी भी वर्तमान के समय में भी इसका विकास होते जा रहा है। तो ये था कहना किनका, तो लेखक का कहना था। तो आप लोग याद रखिएगा, ये सवाल भी दो नंबर के सवाल दो नंबर के लिए पूछा जाता है, दो नंबर में, तो आप लोग इसका आंसर याद रखिएगा। तो चलिए दस नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं हम लोग, और भी क्वेश्चन है, बहुत क्वेश्चन है, तो हम लोग दस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, कहता है प्राचीन प्राचीन पाटरी में शिक्षा के संबंध में लेखक क्या, लेखक का क्या विचार है। सिंपल सी बात है, पटना का जो प्राचीन काल में जो पटना था, इसमें उसमें शिक्षा का संबंध कैसा था, इस पे हम लोगों को बताना है इसके बारे में। तो चलिए बताते हैं, सिंपल सी है, सिंपल से आप लोग सुनना समझ आ जाएगा, हो सके तो स्क्रीनशॉट मार लेना। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने बताया है कि दामोदर नामक, दामोदर जो जो दामोदर नामक जो आ, कौन थे, कवि थे, कवि थे दामोदर, कवि कवि से हमें जानकारी मिलती है कि सरस्वती के वंशज यहाँ रहते थे। यानी दामोदर गुप्त जी जो काव्य लिखे हैं काव्य मीमांसा, उसमें लिखा गया है कि यहाँ सरस्वती के वंशज रहते हैं। राजशेखर कवि के अनुसार पाणिनि, पिंगल, वररुचि आदि महान विद्वानों की शिक्षा जो परीक्षा यहीं ली जा ली जाती थी, यहीं ली जाती थी पटना में, मैंने पीछे भी बताया था। उसके बाद याद रखना, इससे ज्ञात होता है कि प्राचीन पाटलिपुत्र शिक्षा का एक महान केंद्र था। तो जैसा कि आप लोग देख भी सकते हो, खंडर अभी बना हुआ है एक पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय जो है दुनिया का सबसे बड़ा शिक्षा केंद्र जो कि खंडर में बदल गया, जिसे हम लोग घूमने जाते हैं, जो नालंदा में पड़ता है, तो वो काफ़ी बड़ा था। वहाँ पे विदेशों के लोग आते थे, देश विदेश के लोग पढ़ने आते थे, इसी कारण यह शिक्षा का केंद्र भी बन गया था पाटलिपुत्र। तो आप लोग याद रखिएगा, ये सवाल भी दो नंबर के दो नंबर के लिए पूछा जाता है, तो आप लोग इसको स्क्रीनशॉट हो सके तो मार लेना।
आप चलिए ग्यारह नंबर सवाल देखेंगे, लास्ट ही है सवाल, ठीक है, ग्यारह नंबर लास्ट सवाल है, इसको देख लेते हैं। तो हम लोग वीडियो को क्या करेंगे, कंटिन्यू यहीं पे बंद कर देंगे। आप देखिए सवाल कहता है, लेखक के विचार में प्राचीन काल से आज तक पाटलिपुत्र किस प्रकार का नगर है। यानी लेखक के अनुसार पहले के समय में प्राचीन काल से लेके अभी वर्तमान के समय तक पटना किस प्रकार का नगर रहा है, तो हमें बताना है। तो सिंपल से बता देते हैं, क्या बताने में दिक्कत है। तो चलिए देखना आप लोग समझना, लेखक के विचार से पाटलिपुत्र नगर प्राचीन काल से लेकर आज तक राजनीतिक, धार्मिक, औद्योगिक और शिक्षा जैसे विविध क्षेत्रों में वैभव धारण कर रहा है, ठीक है, कर रहा है। लेकिन क्यों करेगा भाई, अभी तो राजनीतिक बहुत चलता है, बहुत ज़्यादा चल रहा है, जिसके कारण अभी जो है ना पटना की क्या करें, पूरे बिहार की ही शिक्षा व्यवस्था चौपट हो गया है। आप लोग देखे होंगे आए दिन न्यूज़ में आता है कि स्मार्ट क्लास चल रहा है, वहाँ पर टीवी नहीं चलता। ये शिक्षा जो है ना बहुत खराब कर दिया है, सुशील मोदी जी काफ़ी ख़राब कर दिए हैं, ठीक है। तो आप लोग वो सब छोड़ो, हमें पढ़ना है तो हम पढ़ रहे हैं, बस बता दिए थोड़ा सा, क्योंकि शिक्षा व्यवस्था अभी के समय में की बात करें तो काफ़ी खराब हो गया है, ठीक है, काफ़ी ख़राब है। तो छोड़ो वो सब, हम क्या बात करें, हम आंसर देखते हैं, ठीक है। याद रखेगा, लेखक के विचार से पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र नगर प्राचीन काल से लेकर आज तक राजनीतिक, धार्मिक, औद्योगिक और शिक्षा जैसे विविध क्षेत्रों में वैभव धारण कर, करता आ रहा है। यहाँ इनका संकलित रूप दर्शन किया जा सकता है। यानी कि आप लोग कभी पटना म्यूजियम जाओगे तो आप लोग देख सकते हो, संग्रहालय में जाओगे तो वहाँ पर आप लोग देखोगे किस प्रकार से पहले विद्वान लोग पढ़ते थे, स्टूडेंट पढ़ते थे, कैसा हमारा पटना था, शिक्षा का केंद्र था, ये सब आप लोग देख सकते हो वहाँ पर जाने के बाद। तो याद रखना, उसके बाद जहाँ के लो, यहाँ के लोग कई उत्सव मना, मना, मनाते आए हैं, यानी वहाँ पर काफ़ी महोत्सव मनाया जाता था, कहीं मोदी महोत्सव शरद ऋतु के समय में, सरस्वती पूजा, दुर्गा पूजा अभी भी मना रहे, बहुत सारे पर्व जो मनाते आते थे। उसके बाद याद रखिएगा, पाटलिपुत्र वासी पटन देवी की पूजा करते थे। देखिए ये सवाल पूछा जाता है, पटन पाटलिपुत्र के पटना के लोग किस देवी की पूजा करते थे प्राचीन काल में, तो ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। तो याद रखिएगा पटन देवी की पूजा करते थे, ठीक है। तो पाटली पाटलिपुत्र वासी के लिए पटन देवी की पूजा करते थे। पटन देवी, पाटलिपुत्र एक महान नगर रहा है। पाटलिपुत्र यानी पटना एक महान नगर नगर पहले के समय में था, अभी भी है। तो ये थी हमारी कितनी नंबर, ग्यारह नंबर सवाल। तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट मार लेना, ये सवाल निश्चित रूप से पूछेगा और यह सवाल पाँच नंबर के लिए, पाँच नंबर के लिए पूछा जाता है। तो आप लोग हो सके तो कुछ लगा के लिख देना, ठीक है, मैंने शॉर्ट में बताया। तो चलिए हम यहीं पे वीडियो को समाप्त करेंगे। वीडियो को समाप्त करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करेंगे कि आप लोग जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को एक शेयर कर देना, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो है वीडियो देखते हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और हमारे साथ यदि इसी प्रकार से जुड़ के पढ़ना है, नोट्स प्राप्त करना है फ्री में, तो आप लोगों को क्या करना होगा, तो कुछ नहीं करना है। ये मेरा नंबर है six double zero nine six nine eight zero nine five. इस पर आप लोगों को मैसेज करना है हेलो सर करके व्हाट्सएप पे, और बोलना है कि मुझे ग्रुप में ज्वाइन करना है, मैं क्लास टेंथ में पढ़ता हूँ, मैं पढ़ती हूँ, तो मैं आपको ग्रुप में ज्वाइन कर दूंगा। बस इतना काम करना है। वहाँ पर ज्वाइन होने का जो फ़ायदा है, वहाँ पे आपको फ्री में नोट्स दिया जाएगा। यदि आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग काफ़ी बच्चे जुड़ चुके हैं, उनसे आप लोग मैसेज करके बात करो, कमेंट वीडियो में जो कमेंट करते हैं बच्चे उनसे कमेंट करके उनका रिप्लाई दो, उनसे पूछो कि आपको क्या मिलता है, तो बताएंगे तो आप लोग जरूर ज्वाइन करना हमारे साथ, ठीक है। तो चलिए यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। कैसी लगी आज की वीडियो? अच्छी लगी होगी तो आप लोग जरूर लाइक करके जाना, कमेंट करके जाना और अच्छा कमेंट करना और बताना कि इसी प्रकार से पढ़ाएं। आप लोग बताना जो सब्जेक्ट में आपको दिक्कत हो आप बताना, मैं उसी सब्जेक्ट को पढ़ाऊंगा। ऑब्जेक्टिव मन होगा तो ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव कहोगे तो सब्जेक्टिव, जैसा आप लोग बोलोगे मैं वैसा पढ़ाऊंगा। तो चलिए यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों को जय हिंद, साथ में बाय बाय।